नमस्कार फिल्मी बीट मैं आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ कृतिका बर्मा फाइनली अरजुन कपूर से शादी पर बोली मलाईका अरोडा दे दिया एक बड़ा बयान आज इनों बॉलीवुड में जहां इन दिनों शादी का दौर है वही अफियर को लेकर भी कई किस्से सुर्ख्यों में बने हुए हैं ऐसा ही एक किस्सा है अरजुन कपूर और मलाईका अरोडा के अफियर का जिनने लेकर खबरे जोरो पर है कि दोनों बहुत जल शादी के बंधन में बन सकते हैं फिशले दिनों मलाईका की बोड़े पाटी से लेकर दिवाली पाटी तक में अरजुन और मलाईका साथ में नजर आए मलाईका ने एक अकबार से हुई बातचीत में अपनी इसी रिलेशनशिप को लेकर बड़े खुलासे किये जिसे सुनकर आप भी काफी हैरान हो जाएंगे निरसल इन सभी खबरों पर मलाईका ने कहा कि वो बिलकुल बेफिक्र है और उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें उनके बारे में चल रही ऐसी किसी बातों से फर्क नहीं पड़ता है हाला कि मलाईका के अच्छे दोस्त करन जोहर अपने चार्ट शो में उन्हें इसे लेकर छेड़ भी चुके है आपको याद ही होगा कि हमने कुछ दिन पहले आपको बताया था कि जब करन जोहर के चार्ट शो में आमिर खान पहुंचे थे तो उसी दोरान मलाईका भी शो में बतौर स्पेशल गेस्ट के तोर पर पहुंची थी और शो में जब मलाईका ने एंट्री ली थी तो करन और आमिर दोनों मलाईका को रसीव करने के लिए गए थे और इसी दोरान करन जोहर ने कहा था कि मलाईका ऐसा तुम्हारे साथ रियल लाइफ में भी जल्द ही होने वाला है तो इस पर मलाईका ने करन को चुप करवा दिया था लेकिन अब आखिरकार मलाईका ने अरजुन से शादी की खबरों पर चुपी तोड़ दी है और कहे दिया है कि वो इन सब बातों की परवाहर नहीं करती वो अपनी जंदगी को जीना चाहती है और अच्छे से इंजॉय भी करना चाहती है इसी के साथ मलाईका ने ये भी कहा है कि उन्हें फरक नहीं पड़ता कि कोई उनके बारे में क्या बोल रहा है जैसा कि आप जानते ही हैं कि साल 2016 में मलाईका का अरवास से तलाक हो चुका है याद है कि अरवास और मलाईका के डिवोर्स की वज़े भी अरजुन कपूर को ही माना चाहता है इतना ही नहीं आप तो मलाईका अरजुन के साथ खुलम खुला डे आउट और नाइट आउट पर निकल जाती है वही मलाईका के शो इंडियास गौड टैलेंट में भी अरजुन कपूर इस तरह पहुंचे कि दोनों ने सब के सामने एक दूसरे का हाथ थाम लिया और तो और इंडियास गौड टैलेंट के मंच पर इंदोनों ने होट डांस भी किया जैसे देखकर हर कोई शोक रह गया हाला कि अभी तक मलाईका और अरजुन ने अपने रिष्टे को समाने के सामने ओफिशल नहीं किया है लेकिन मीडिया खबरों की माने तो ये जोड़ी अगले साल यानि की 2019 एपरिल में शादी कर सकती है वही खास बात ये है कि पहली बार मलाईका ने सब के सामने अरजुन से जुड़े सवाल का जवाब दिया है मलाईका ने अरजुन से शादी के सवाल को टाल दिया हो लेकिन उनका ये कहना कि उन्हें इन सब बातों से फरक नहीं पड़ता इससे तो यही लगने लगा है कि शायद कुछ तो मामला गरबर है फिलाल इस वीडियो में बस अतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा